आप जरा सोचिए, आपके बच्चे प्रतियोगी परीक्षाओं की सरकारी नौकरी हेतु दो-दो तीन-तीन साल से तैयारी करते हैं, परीक्षा देते हैं, सलेक्शन होता है और अंतिम प्रक्रिया जब उन्हें नियुक्ति पत्र की जारी होना होता है वह नियुक्ति ही रुक जाती है। यदि आप सरगुजा एवं बस्तर संभाग से हैं तो यहाँ के युवाओं के साथ यही खेल हो गया है। बस्तर एवं सरगुजा संभाग में भर्ती हेतु निकली तृतीय एवं चतुर्थ वर्ग की नियुक्ति के कई परिणाम पिछले साल डेढ़ साल से लंबित हो गए हैं। कई परिणाम तो अंतिम कड़ी में अटकी हुई है, उसका कोई हल निकलेगा या नहीं इसका कोई जवाब सरकार के पास नहीं है। थक हार कर युवा न्यायालय की शरण में है, अब उन्हें न्याय एवं उम्मीद की अंतिम किरण वहीं से दिख रही है। स्थानीय स्तर पर होने वाले कई नियुक्तियों में लगी रोक से युवाओं में निराशा और रोष है, लेकिन अपनी नाराजगी किसे बताए, कौन सुनेगा। छत्तीसगढ़ में सितंबर अक्टूबर में आचार संहिता लगेगा और फिर नवंबर-दिसंबर में चुनाव होगा। मुश्किल से 2 से 3 महीने सत्तारूढ़ सरकार के पास बचे हुए हैं। ऐसे में अब तक ऐसा कोई ब्रह्मास्त्र सरकार के पास नहीं दिखता जो प्रदेश के आदिवासियों को रिझा सके, खुश कर सके। मौजूदा सरकार के प्रति आदिवासियों में काफी नाराजगी है। यह नाराजगी भी सरकार की ही दी हुई। दरअसल छत्तीसगढ़ में आबादी के आधार पर लागू 58% आरक्षण के मामले में सरकार अपना मजबूत पक्ष हाई कोर्ट में नहीं रख सकी, जिसका खामियाजा आदिवासियों को भुगतना पड़ा और हाई कोर्ट के आदेश के बाद पुनः पुरानी व्यवस्था अनुसार 50% आरक्षण की व्यवस्था लागू करनी पड़ी। जब प्रदेश में लगातार आदिवासियों का प्रदर्शन शुरू हुआ और सरकार घिरने लगी तो सरकार ने आनंद फानन में विधानसभा का स्पेशल सत्र बुलाकर 76% आरक्षण की व्यवस्था वाला विधेयक ले आया, जो राज्यपाल के यहाँ जाकर फंस गया। इधर सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश दिया है कि 58% आरक्षण की व्यवस्था पर ही आगे नियुक्ति एवं अन्य कार्य करने का आदेश दिया। यहाँ तक तो सब ठीक चल रहा था, लेकिन इसी बीच सरकार द्वारा मजबूती से पक्ष नहीं रखने से एक और मामले ने सरकार के लिए मुसीबत बढ़ा दी। वह मामला था सरगुजा एवं बस्तर सहित बिलासपुर संभाग के कुछ जिलों में सरकारी नियुक्तियों में स्थानीय को तृतीय एवं चतुर्थ श्रेणी में भर्ती में 100% आरक्षण का मुद्दा। राज्यपाल के अध्यादेश से 2012 से लगातार सरगुजा, बस्तर एवं बिलासपुर संभाग के कुछ जिलों में लागू था। इसको हाईकोर्ट बिलासपुर द्वारा निरस्त करने के बाद पूर्व में निकाली गई नियुक्तियां एवं नियुक्तियों के अंतिम परिणाम लंबित हो गए, जिससे न सिर्फ आदिवासी समाज बल्कि सभी वर्गों में सरकार के प्रति रोष है। यही कारण है कि सरकार का विरोध लगातार सरगुजा एवं बस्तर में हो रहा है। पिछले सप्ताह भी बस्तर एवं सरगुजा संभाग में आदिवासी समाज के लोग ने रैली निकालकर प्रदर्शन किया, ज्ञापन सौंपा। सभा की इस प्रदर्शन में सभी वर्ग के लोग शामिल हुए। ऐसे विरोध को देखते हुए यह समझ से परे है कि सरकार आदिवासियों की नाराजगी को दूर कैसे करेगी। हालांकि आदिवासी समाज ने अपने सभी सीटों पर समाज का प्रत्याशी उतारने का ऐलान किया है। प्रदेश अभी हाल ही में हुए एक उपचुनाव में आदिवासी समाज का प्रभाव भी देखने को मिला है। ऐसे में सवाल कई है, किंतु जवाब कुछ भी नहीं है कि आखिरकार सरकार आदिवासियों की नाराजगी से कैसे बाहर निकलेगी।
पूरे S T, S C, O B C समाज के लोग, छात्र संगठन के लोग, कर्मचारी बंधु लोग, सभी लोग मिलकर के आज स्थानीय भर्ती को लेकर के आज एक दिवसीय धरना और रैली का आयोजन किया गया है। जो स्थानीय भर्ती जो उसको बहाल करने की हम मांग कर रहे हैं, जो पूर्व में था, और क्योंकि सरकार के द्वारा नाकामी है, सरकार ने हाई कोर्ट में और समय पे उच्च न्याय सुप्रीम कोर्ट में भी नहीं गया, सरकार की कमजोरी थी, क्योंकि समाज के द्वारा बार बार उनको संज्ञान में लगाया गया, उसके बावजूद भी नहीं लाने के कारण हताश होकर के आज आ, समाज रोड में उतरी है। और साथ ही साथ हमने पेशा कानून की जो बात किया है, पेशा कानून लागू तो कर दिया है, हम उसके लिए हम धन्यवाद देते हैं कि दो आठ अगस्त 2022 को पेशा कानून लाया, लेकिन उसमें जो मूल भावनाओं के विपरीत उन्होंने पेशा कानून लागू किया गया है। और वो जो आज तक एक वर्ष होने जा रहा है, एक वर्ष में जो जो भी आवश्यक जो नियम, आदेश, अधिनियम जो संशोधन किया जाना था, अभी तक संशोधन नहीं हुआ है, जबकि दो महीना शेष है। आज दो महीना भी नहीं कह सकते, डेढ़ महीना ही शेष है, क्योंकि 8 अगस्त 2023 को दो साल हो जाए, एक साल हो जाएंगे। अगर ऐसे स्थिति में सरकार अभी भी चुपचाप बैठी है तो इससे साफ जाहिर होता है कि वो यहाँ के अनुसूचित क्षेत्रों के हितों के विकास और वहाँ के हितों की सुरक्षा, यहाँ के लोगों की सुरक्षा के लिए ध्यान नहीं है। और वो उनके जो मंत्री हैं, विधायक हैं, सारे लोग ढिंडोरा पीट रहे हैं, सारे जगह में जा जा कर के बोल रहे हैं कि हमने पेशा कानून लागू कर दिया है, हमने दिया है, ऐसा करके इन लोगों ने लगातार भाषणबाजी कर रहे हैं। तो हम पंद्रह दिन के अंदर मांग नहीं होता है तो हमने इसके आगे और भी उठा सकते हैं। उसके है, अगर हमारी जो मांगे हैं वो पूरी नहीं होता है तो ये चुनाव में अवश्य देखने को मिलेगा। हम यहाँ तक इसको हम इतने ज़्यादा प्रचार प्रसार करेंगे कि सरकार हमारे हितैषी नहीं है, सरकार एक ढकोसला है, क्योंकि ये बोलता कुछ और है और करता कुछ और है। और यह लगातार ये भूपेश सरकार ने तानाशाही रवैया अपना रहा है आदिवासियों के, यहाँ अनुसूचित क्षेत्र के जो मूल निवासी हैं उनके ऊपर इन लोगों ने कोई ऐसा ध्यान नहीं दे रहा है। वो सिर्फ अपने भाषणबाजी से और संतुष्ट करके वो करने का काम कर रहा है। जो उनके जो मूल अधिकार हैं उन मूल अधिकारों के लिए वो देने के लिए पीछे हट रही है।